Hello everyone, welcome to the my channel. आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में तहे दिल से स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर 14, चैप्टर नंबर 14 जो कि है क्या, Construction. तो Construction के बारे में हम लोग इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। अब सबसे पहले जब Construction पढ़ रहे हैं तो इसके Introduction को पढ़ लेते हैं। कह रहा है कि do you remember the construction of angle using a protractor. कह रहा है कि क्या आपको याद है कि आप एंगल्स का Construction किया करते थे प्रोटेक्टर का यूज करके। प्रोटेक्टर मतलब क्या, ये चाँद, ये चाँद जो है ये क्या है, प्रोटेक्टर, जो कि हमारे ज्योमेट्री बॉक्स में उपलब्ध होता है। तो कहता है let us recall the step of construction and construct an angle of measure 80 degree. कह रहा है कि चलिए अगर याद नहीं है तो मैं आप लोगों को याद दिलाता हूं और किस तरीके से हम लोग प्रोटेक्टर का यूज करके Construction कर, किया करते थे, एंगल बनाया करते थे, और उसका कुछ यहाँ पर स्टेप्स दिए गए हैं। तो जो देखिए यहाँ पर जो स्टेप दिया गया है वो स्टेप को मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है ना। अब मैं यहाँ पर डायरेक्ट आप लोगों को इसके जो कुछ Construction के जो कुछ रिकॉल एक्सरसाइज है, जो याद करने वाले एक्सरसाइज है, उसके बारे में बतला रहा हूँ, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 1 है वो कहता है construct the following angle using a protractor. कह रहा है कि यहाँ पर जो फॉलोइंग एंगल्स जो दिए गए हैं, जैसे कि P Q R 30 degree, M N O 110 degree, X Y Z 90 degree, जैसे कि यहाँ पर है, इस सभी एंगल्स को आप प्रोटेक्टर का यूज करके कंस्ट्रक्ट कीजिए। तो कंस्ट्रक्ट करने के लिए हम लोगों को जरूरत होगा कॉपी और पेंसिल और प्रोटेक्टर, ये तीन चीज आवश्यकता है। तो चलिए अब हम लोग इसको प्रोटेक्टर का यूज करके किस तरीके से ड्रॉ करते हैं, किस तरीके से कंस्ट्रक्ट करते हैं, इसको हम लोग सीखते हैं।
तो चलिए देखिए इसमें जो पहला नंबर क्वेश्चन है वो है construct the following angle using a protractor. अब पहला नंबर का जो 1 है मतलब कि ए है, वो है angle P Q R equal to 30 degree, मतलब कि हम लोगों को एक एंगल बनाना है पी क्यू आर जिसका मेजर होना चाहिए 30 डिग्री। यूज क्या करना है, तो प्रोटेक्टर का यूज करना है। तो देखिए इसके लिए क्या करेंगे, प्रोटेक्टर लाएंगे और मेरे पास एक पेंसिल होना चाहिए बस, इससे ज़्यादा मुझको इसमें और कुछ ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर जो एंगल पी क्यू आर दिया है, तो ये जो क्यू आर है इस क्यू आर को हम लोग ड्रॉ करेंगे। अब ये किसी भी लाइन सेग-, लाइन सेगमेंट ड्रॉ करना है, अब इसका मेजर कुछ भी हो सकता है। तो चलिए हमने यहाँ पर इस तरीके से प्रोटेक्टर लिया। अब इसी के सहायता से हम लोगों को क्या करना है, तो क्यू आर ऐसे करके ड्रॉ कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो हुआ ये हो गया हमारा क्यू और ये जो हुआ ये हो गया हमारा आर। अब देखिए तो यहाँ पर ये हो गया क्यू और ये क्या हो गया आर, तो इस तरीके से लिख लिया क्यू आर, ठीक है। अब हमको ये जो प्रोटेक्टर है हमारा, इसको इस क्यू आर के ऊपर रखना है। अब रखेंगे कैसे, तो ये देखिए इसमें जो ये बीच वाला पॉइंट है, देखिए ये बीच में जो लाइन दिख रहा है ये हमारा होना चाहिए क्यू पर, ठीक है। ये जो बीच वाला है ये कहाँ होना चाहिए, क्यू पर। और ये जो सीधा है, ये, ये जो सीधा इस तरीके से गया है ये क्यू आर के ऊपर में होना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हम लोग इसको ऐसे रखेंगे, ये देखिए, ठीक है।
ये देखिए, ठीक है ना। अब नीचे में जो हम लोग पेंसिल से जो हमने लाइन सेगमेंट बनाया है उसी के ऊपर ठीक यहाँ से ये जो पॉइंट है हमारा क्यू, उससे हम लोग इसको ऐसे रख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर हमको बनाना क्या है, 30 डिग्री। तो चलिए इधर से हम लोग अब देखते हैं 30 डिग्री, ये नीचे वाले को देखेंगे, ठीक है। ये जीरो से लेकर के यहाँ जो 10 20 30 है नीचे वाले को देखेंगे। अब ये जो 30 है, 30 में हमारा ये क्या है, यहाँ पर है, तो इस तरीके से इसमें हम लोग 30 में यहाँ पर ऐसे पॉइंट कर लेंगे। अब पॉइंट करने के बाद क्या करना है, बस प्रोटेक्टर को हटाना है इस तरीके से। अब यहाँ इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट को यहाँ पर हमको मेजर कर लेना, सॉरी मिला देना है, ठीक है। तो यहाँ पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट को क्या करना है, ऐसे मिला देना है। तो चलिए हमने मिला लिया। अब ये जो हमारा एंगल बना ये कितने डिग्री का बना, तो ये 30 डिग्री का बना। अब इसका नाम क्या है था, तो पी, इसका नाम क्या लिख देंगे, पी। तो ये हो गया पी क्यू आर, और P Q R equal to thirty degree यहाँ पर हम लोगों ने मेजर कर लिया, यहाँ पर हम लोगों ने इसको कंस्ट्रक्ट कर लिया प्रोटेक्टर का यूज करके, ठीक है। अब इसी तरीके में यहाँ पर जो बी नंबर क्वेश्चन है इसका, तो बी नंबर में कितने डिग्री एंगल को हमको बनाना है, कितने डिग्री ट्रायंगल को बनाना है, तो देखिए ये जो बी नंबर है, बी में हमको बनाना है angle M N O, sorry angle A B C 67 degree. हमें एक एंगल बनाना है ए बी सी जिसका मेजर होना चाहिए 67 डिग्री। तो ठीक इसको भी हम लोग उसी तरीके से बनाएंगे। प्रोटेक्टर लिया, प्रोटेक्टर से एक लाइन सेगमेंट खींचा। अब लाइन सेगमेंट का दो पॉइंट होता है, ये एक पॉइंट, ये दो पॉइंट, ठीक है। अब इसको हमने इस तरह से मिला दिया, ठीक है। अब मिलाने के बाद क्या करना है, इस प्रोटेक्टर को हमको इसके ऊपर रखना है। ये जो बीच वाला है ये हमारा ये पॉइंट पे होना चाहिए और ये जो लाइन है ये हमारे इस लाइन सेगमेंट के ऊपर होना चाहिए। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर लिख लिया, रख लिया, ठीक है। अब हमें बनाना कितना है, तो 67 डिग्री का बनाना है। तो यहाँ देखिए नीचे से 10 20 30 40 50 60, 60 है यहाँ पर, और ये हो गया हमारा 65, बीच वाला 60 और 70 के बीच में से 65, फिर ये देखिए छोटा वाला 66 67। तो यहाँ पर हम लोग 67 जो है यहाँ पर इस तरीके से इसको पॉइंट कर लेंगे। अब प्रोटेक्टर को हटाना है और इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक हमको प्रोटेक्टर के सहारे ही मिला देना है, ठीक है। अब इसको हम लोग चलिए मिला लेते हैं। तो यहाँ पर हमने इसको मिला लिया। अब ये जो मिलाया, ये जो हमारा एंगल हो गया वो कितने डिग्री का हो गया, 67 डिग्री का। अब हमको यहाँ पर नाम दिया गया है एंगल का क्या, ए बी सी, तो ये हमारा हो जाएगा ए, ये हो जाएगा हमारा बी और ये हो जाएगा हमारा सी। ये जो बीच वाला होता है ना बी, इसी तरीके से ये जो बी है यही हमारा यहाँ पर 67 डिग्री मतलब कि एंगल यहीं पर बनेगा बी में, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर पी क्यू आर में हमारा बीच में क्यू था तो क्यू पर एंगल बना, ठीक है ना। तो अब जो नेक्स्ट है सी नंबर, उस सी नंबर को देखते हैं। सी नंबर में हमको कितने डिग्री का एंगल को मेजर करना है, तो जो सी नंबर है वो है angle M N O 110 degree, ठीक है। तो सी नंबर देखिए यहाँ पर ऐसे लिख लिया सी, क्या है angle M N O 110 degree. ये एंगल का सिंबल है, आप लोग तो भूले नहीं होंगे ना, ये एंगल का क्या है, सिंबल है। अब एम एन ओ बनाना है हमको 110 डिग्री का, तो फिर से हम लोग वही तरीका वही, ठीक है। तो प्रोटेक्टर को इस तरीके से रखना है हम लोगों को, प्रोटेक्टर को रख करके दो पॉइंट देने हैं।
तो चलिए प्रोटेक्टर को रख लिया। अब प्रोटेक्टर को रख करके क्या करना है, दो, दो पॉइंट, एक ये पॉइंट और एक ये पॉइंट। अब यहाँ इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक हम लोग को क्या करना है, एक लाइन सेगमेंट मेजर करना है, ठीक है। अब इस पॉइंट पे हमको ये बीच वाले को रखना है और ये जो लाइन है हमारा प्रोटेक्टर का, ये इस लाइन सेगमेंट के ऊपर में एकदम होना चाहिए सीधे में, ठीक है। तो जैसे इस तरीके से यहाँ पर हम लोगों ने इसको ऐसे रख लिया, ये देखिए, ठीक है। अब इस तरीके से रखने के बाद नीचे वाला लाइन मेरे को इस लाइन के ऊपर में दिखाई देना चाहिए और ये जो बीच, ये जो पॉइंट है ये इस बीच में हमको दिखाई देना चाहिए। अब बनाना कितना है, 110 डिग्री। तो यहाँ नीचे वाले से इधर से राइट से लेफ्ट में जो नीचे वाला है 10 20 से शुरू हुआ है, 0 से शुरू हुआ है, तो यहाँ है हमारा 110। तो इस 110 के पास यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, एक पॉइंट बना लेते हैं इस तरीके से। ये पॉइंट बना लिया। अब पॉइंट बनाने के बाद प्रोटेक्टर को हटाइए। अब इस पॉइंट से इस पॉइंट को प्रोटेक्टर से ही मिला लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे हमने रख लेना है और इसको ऐसे करके मिला देना है। अब ये जो एंगल बना हमारा, ये क्या बना, ये बना हमारा 110 डिग्री का। अब इस एंगल का नाम दिया है एम एन ओ, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे एम, ये एन और ये ओ। तो हमने M N O 110 degree measure का कंस्ट्रक्ट कर लिया एंगल प्रोटेक्टर की सहायता से। तो प्रोटेक्टर की सहायता से, प्रोटेक्टर का यूज करके इसी तरीके से हम लोग एंगल को कंस्ट्रक्ट करते हैं, ठीक है। अब नाम लिखने के समय हमेशा ध्यान देना है कि ये जो एन है ये हमारा एंगल है, तो एन जो बीच में है तो एन हमारा एंगल के पास होना चाहिए। अब जो नेक्स्ट है डी नंबर, उसको देखते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो हमको एंगल बनाना है वो बनाना है 175 डिग्री का, और एंगल का नाम क्या होना चाहिए, तो एंगल डी ई एफ। ये डी ई एफ जो है वो एंगल का नाम है और ये कितने मेजर का होना चाहिए, तो 175 डिग्री का। तो चलिए फर्स्ट स्टेप क्या है, फर्स्ट स्टेप है हम लोगों को एक लाइन सेगमेंट खींचना है। तो लाइन सेगमेंट खींचा तो लाइन सेगमेंट का स्टार्टिंग पॉइंट और लाइन सेगमेंट का एंडिंग पॉइंट ये होता है। अब स्टार्टिंग पॉइंट पे हम लोगों को ये बीच वाले ये जो लाइन दिख रहा है प्रोटेक्टर में, इसको स्टार्टिंग पॉइंट पे यहाँ होना ये चाहिए और ये लाइन इसके ऊपर होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से हमने इसको यहाँ पर रख लिया। अब हमको 175 डिग्री, तो 175 डिग्री किधर से स्टार्ट करेंगे हम लोग, तो ये देखिए ये, ये जो जीरो दिख रहा है नीचे वाला जो लिखा हुआ है यहाँ, इधर से स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए ये है हमारा 170। तो यहाँ पर जो ये 170 और ये 180, तो 170 और 80 के बीच का ये जो हुआ, ये हुआ हमारा 175। तो यहाँ पर हम लोग इस तरीके से ऐसे करके एक पॉइंट बना लेना है 175 के पास। उसके बाद प्रोटेक्टर को हटाना है और इसी प्रोटेक्टर के सहायता से फिर इसको हम लोगों को यहाँ पर मिला लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए अब हम लोग इसको मिला लेते हैं। तो चलिए यहाँ पर ऐसे करके हमने इसको मिला लिया। अब मिलाने के बाद यहाँ पर जो ये बीच वाला हुआ ये हमारा एंगल हुआ। अब ये एंगल जो है वो कितने डिग्री का है, तो वो है 175 डिग्री का। एंगल का नाम क्या है, डी ई एफ। तो ये जो ई है ये बीच में होगा, तो इधर दे दिया डी, इधर दे दिया एफ। तो D E F equal to 175 degree हम लोगों ने यहाँ पर मेजर कर लिया। अब नेक्स्ट जो है ई नंबर, उस ई नंबर में हम लोगों को बनाना है X Y Z equal to 90 degree. अब 90 डिग्री का एंगल बनाना है, ठीक है। 90 डिग्री का एंगल कैसे बनेगा, तो देखिए एक लाइन सेगमेंट खींच लिया इस तरीके से।
अब लाइन सेगमेंट का एक यहाँ पॉइंट हो गया, एक यहाँ पॉइंट हो गया। अब ये हुआ स्टार्टिंग पॉइंट। तो स्टार्टिंग पॉइंट पे क्या करना है, इसको इस तरीके से रखना है, ऐसे रखना है कि जो ये नीचे वाला लाइन सेगमेंट है वो इस लाइन के एकदम ऊपर में आना चाहिए। अब 90 डिग्री कहाँ है हमारा, तो देखिए ये देख रहा 90 डिग्री, तो यहाँ पर हमने एक पॉइंट कर लिया 90 डिग्री का। अब इस 90 डिग्री का पॉइंट करने के बाद इस पॉइंट को ये स्टार्टिंग पॉइंट से जहां हमने प्रोटेक्टर को रखा था उससे हम लोगों को इस तरीके से ऐसे मिला लेना है। तो ये जो हमारा बना, ये बन गया हमारा 90 डिग्री। अब 90 डिग्री ही बन गया। अब इसका नाम क्या है, एक्स वाई जेड। तो वाई हमारा बीच में होना चाहिए, ये हो गया एक्स और ये हो गया जेड। तो X Y Z equal to 90 degree हम लोगों ने यहाँ पर सॉल्व कर लिया। यहाँ हम लोगों ने सॉल्व नहीं, यहाँ पर क्या किया, कंस्ट्रक्ट किया है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमारा है एफ नंबर, वो है angle R S T equal to 140 degree. तो वही स्टेप को फॉलो करना है। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, प्रोटेक्टर को ऐसे रखा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक लाइन सेगमेंट खींचा। अब जो लाइन सेगमेंट है उसका ये एक एंडिंग पॉइंट हो गया और ये हो गया स्टार्टिंग पॉइंट। अब स्टार्टिंग पॉइंट के ऊपर में हम लोगों को प्रोटेक्टर से इस तरीके से रखना है कि ये बीच वाला पोर्शन यहाँ पॉइंट पे होना चाहिए और ये लाइन के, ये जो लाइन है प्रोटेक्टर का, ये इस लाइन सेगमेंट के ऊपर में होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे हम लोगों ने इसको रख लिया, ठीक है। अब हम लोग को बनाना क्या है, 143 डिग्री। तो 143 डिग्री, 43 बनाना है, तो 140 कहाँ है, तो ये देखिए ये हुआ हमारा 140। अब 43, तो 41, 42, 43, तो यहाँ पर हम लोगों को 43 के पास पॉइंट कर लेना होगा, ठीक है ना। तो 1 2 3, तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरीके से ऐसे 43 के पास पॉइंट कर लिया। उसके बाद क्या करना है, प्रोटेक्टर को हटा करके इस पॉइंट से इस पॉइंट को इस तरीके से मिला लेना है, प्रोटेक्टर को ही सहारे, प्रोटेक्टर को ही रख करके। तो यहाँ पर हमने इसको इस तरीके से मिला लिया। अब ये जो हमारा एंगल बना वो कितने डिग्री का बना, वो बना हमारा 143 डिग्री का। एंगल का नाम क्या है, आर एस टी। तो एस हमारा क्या होना चाहिए, बीच में, एस बीच में है, एस इक्वल टू एंगल है, तो ये आर एस टी। तो R S T equal to 140 degree हम लोगों ने यहाँ पर सॉल्व कर लिया। तो आप लोगों ने यहाँ पर सीखा, आप लोग तो पहले ही सीख चुके हैं, क्लास 5 में ही आप लोगों को ये सिखाया गया है, ये पढ़ाया गया है, लेकिन फिर भी यहाँ पर ये रिकॉल एक्सरसाइज था तो मैंने इसको कंप्लीट किया है, मैंने इसको सॉल्व किया है। और अगर जो भूल भी गए होंगे तो आप लोगों को याद आ गया होगा कि प्रोटेक्टर का यूज करके किस तरीके से हम लोगों को एंगल बनाया जाता है। तो यहाँ पर जो रिकॉल एक्सरसाइज का क्वेश्चन नंबर 1 था वो हमारा समाप्त हुआ। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 2 की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 2 में हमें क्या करना है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर जो 2 है वो कर रहा है draw an angle ABC of measure 105 degree. एक 105 डिग्री का एंगल ड्रॉ कीजिए एबीसी, ठीक है। फिर कहता है take a point D in its interior, फिर उसके इंटीरियर में एक पॉइंट लीजिए जिस पॉइंट का नाम डी होना चाहिए। उसके इंटीरियर कहने का मतलब क्या है, अंदर में। फिर ज्वाइन बीडी, फिर बीडी को मिलाइए। उसके बाद मेजर करके ये वेरीफाई कीजिए कि जो एबीडी और डीबीसी हो रहा है वो एबीसी के इक्वल टू हो रहा है। तो सबसे पहले तो हम लोग इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम लोग 105 डिग्री का एक एंगल बना लेते हैं। तो ये देखिए एंगल कैसे बनेगा, जैसे हमने क्वेश्चन नंबर 1 में सॉल्व किया है, क्वेश्चन नंबर 1 में जैसे कंस्ट्रक्ट किया है एंगल, उसी तरीके से यहाँ कंस्ट्रक्ट करना है। ये एक लाइन सेगमेंट खींचा, ये इसका एंडिंग स्टार्टिंग पॉइंट हो गया, ये इसका एंडिंग पॉइंट हो गया। अब इसके ऊपर में इस तरह से प्रोटेक्टर को रखा, जैसे रखने के लिए मैंने सिखाया है उस तरीके से। अब 105 ये है 100, ये हमारा 105, तो यहाँ पर 105 को पॉइंट किया, उसके बाद इस पॉइंट को इस पॉइंट से इस तरीके से ऐसे मिला लिया, ठीक है। अब इसका नाम है हमारा ए बी सी, ठीक है। अब उसके बाद कहता है एक पॉइंट लीजिए इंटीरियर में, तो चलिए मैंने यहाँ पर इंटीरियर में पॉइंट ले लिया और इसका नाम दे दिया डी, ठीक है। अब इसको बी और डी को क्या करने बोला, मिलाने के लिए बोला, तो चलिए इसको ज्वाइन कर लेते हैं, मिला लेते हैं ज्वाइन को कर। तो यहाँ देखिए बी डी को मैंने मिला लिया। अब यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा कि यहाँ पर दो एंगल बन गए, एक ए बी डी ये वाला, उसके बाद एक डी बी सी ये वाला, ठीक है। तो यहाँ पर हमको कह रहा है कि जो ए बी डी का मेजर आएगा और जो डी बी सी का मेजर आएगा उसका जो सम होना चाहिए वो हमारा एंगल ए बी सी के इक्वल टू में होना चाहिए। तो चलिए अब दोनों को हम लोग एक एक करके मेजर करते हैं। तो चलिए पहले तो अब देखिए इसको मेजर करते हैं। तो मेजर करेंगे तो क्या करेंगे, तो पहले हम लोग डीबीसी को मेजर करते हैं। तो इसके ऊपर ऐसे रखते हैं, यहाँ करते हैं, तो ये देखिए ये कहाँ आ रहा है हमारा 50 पर आ रहा है, तो ये हो गया हमारा 50 डिग्री। अब ए बी डी को मेजर करते हैं तो हमारा जो बेस लाइन है वो बी डी है, तो हमारा इस तरह से प्रोटेक्टर को रखना होगा और जो बेस लाइन बी डी है उसके ऊपर ये प्रोटेक्टर का सीधा लाइन होना चाहिए, ये वाला लाइन, ठीक है। अब ये देखिए ये क्या आ रहा है, ये लगभग आ रहा है हमारा 55 डिग्री, ठीक है। तो ये हो गया हमारा 55 डिग्री। अब देखिए ए बी डी इक्वल टू हमने निकाला 55 degree, D B C equal to हमने निकाला 50 डिग्री। अब दोनों का जोड़ है वो कितना है 105 डिग्री, तो 55 प्लस 50 क्या हो गया, देखिए 55 प्लस 50 क्या हो जाएगा 105 डिग्री। और इधर भी हमारा ये ए बी सी इक्वल टू क्या था 105 डिग्री। तो हमने इसको वेरीफाई कर लिया प्रोटेक्टर के सहारे मेजर करके। उसके बाद यहाँ पर हम लोगों को लिख लेना है वेरीफाइड। ये यहाँ पर हमारा क्वेश्चन नंबर 2 इस तरीके से सॉल्व हो गया। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 3 की ओर बढ़ते हैं और देखते हैं कि हमें क्वेश्चन नंबर 3 में क्या करना है। वो कह रहा है measure each angle of this figure, ये जो फिगर है इस फिगर के हर एंगल को मेजर कीजिए। फिर कहता है which is the greatest angle. तो अब देखिए यहाँ पर ये मेरा पास बुक नहीं है, ये पीडीएफ है, ठीक है। तो इस पीडीएफ पे हम मेरे को प्रोटेक्टर के सहारे मेजर करना पॉसिबल नहीं है। तो आप लोग क्या करेंगे, प्रोटेक्टर लेकर के हर एंगल को मेजर करेंगे। जैसे ये एक एंगल हो गया, ये एंगल हो गया, ये एंगल हो गया और ये एंगल हो गया, ठीक है। इस तरीके से आप लोग चारों एंगल को मेजर करेंगे और मेजर करने के बाद आप लोग को बताना है कि which is the greatest angle. तो ग्रेटेस्ट एंगल कौन होगा, तो बस आप लोगों को यहाँ पर मेजर कर लेना है चारों को और जो ग्रेटेस्ट एंगल होगा उसको बतला देना है कि ये हमारा ग्रेटेस्ट एंगल है और ये इतना डिग्री का है। तो इस तरीके से आप लोग यहाँ पर क्वेश्चन 3 को सॉल्व कर सकते हैं। तो क्वेश्चन 3 आप लोग खुद से कर लीजिएगा, कैसे करना है मैंने आप लोगों को समझा दिया है। तो यहाँ पर हमारा जो रिकॉल एक्सरसाइज था वो समाप्त होता है। अब नेक्स्ट हम लोग इसके वर्कशीट 1 को करेंगे और वर्कशीट 1 में हम लोग सीखेंगे कि रूलर और कंपास का यूज करके कैसे कंस्ट्रक्शन किया जाता है। अभी तक हमने जितना भी कंस्ट्रक्शन किया वो सिर्फ और सिर्फ प्रोटेक्टर के सहारे किया, लेकिन अब विदाउट प्रोट्रैक्टर हम लोग किस तरीके से रूलर और कंपास का यूज करके करेंगे कंस्ट्रक्शन वो सीखेंगे। तो चलिए अब मिलते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 1 में।